हाई दोस्तों अब सभी को पोकेमोन फायर एश की एपिसोड फोर में स्वागत है इस वीडियो में मैं केंटू रिजिन का स्टार्टर पूतिन स्टार्टर पोकेमोन डैट इस बल्बसौर चार्मेंडर एंड स्कौर्टल पकरने वाला हूँ हूआ सो लेस्ट यह थोरह से टाउं एकस्प्रो कर लेते हैं अ स्था सब्सक्राइब स्थार्त पहले दिन के वीडियों में मैं स्था from the pack कर ला था सो एक sneezते हैं की साइट पुम्च टायम यहां पर एक लाख का साइकल मिलता है सो गाइज मैं साइकल खरीदने वाला नहीं हूं कि भी मुझे वर्मीलियन सिटी में जाकर फ्री साइकल मिलने वाला है यहां से आई थिंक हमें जाना पड़ेगा यहां पर जो रास्ता दिखा रहा है यह पोकेमोन रेजिंग सेंटर है यहां पर आपको पोकेमोन दो तीन लेवल तक रेज कर सकता है सो आइम सॉरी बट आई कांट लेट यू पास जीम लिडर्स ओर्रस यहां से हम जाते हैं शॉटकट में कि यहां पर एक रास्ता दिखाई रहा है कि यह हीडिन विलेज है कि सो हमें यहां पर साब्धानी से जाना पड़ेगा वाइल पोकेमोन से बचने के लिए कि आप सो इसलिए हम धीरे धीरे जा रहा है है कि यहां पर हमें एक आइटिम मिला है बीग रूट मिला है एक वाइल पोकेमोन से बैटल करना पड़ेगा कि यहां पर बैटल कर ही लेता हूँ एक स्पी गेन हो जाएगा मुझे टेल वाइब डिफेंस फेल होगा कि एक और गस्ट एटक से मढ़ जाएगा और नाइंटी ठी एक स्पी पीजी और टू लेवल सेवेंटीन का हो गया कि यहां पर एक वाइल पोकेमोन से फाइट करना ही परेगा कि कैटर भी है एक गस्ट एटक से खतम हो जाएगा यहां पर नहीं कर लेता हूँ कि यहां पर में बल्बसूर मिल जाएगा बैटल भी नहीं करना पड़ेगा एक एवर स्टून मिला है बल्बसूर here takes care of this village alongside me however I want बल्बसूर to experience the outside world would you take बल्बसूर with you of course यहां पर एक निकनेम दूगा क्या नहीं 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 दूगा क्यूंकि आश ने भी नहीं दिया था अफकोर्स हम एश का ही एडवेंचर फॉलो कर रहे हैं एक बड़ हम अपना पोकेमॉन चेक कर लेते हैं बल्बसूर लेवल 12 का है 35 हीट पॉइंट है कि हमें इसको पहले में स्विच करना पड़ेगा कि यहां से हमें कि रूट 24 कि यहां पर बहुत सब्सक्राइब करना पड़ेगा आई थिंक मुझे और कि यहां पर तीन बैटल मुझे दिखाए रहा है वान बैटल कि तीन पोकेमान है पिज जी कि रिजर लिफ के इस्तामाल कर दोगा कि यहां पहली सिट का एक बड़ इस्तामाल कर लेता हूँ हेल्थ सेफ हो गया लिस्ट के लिए मेरा फेवरिट मूव है ली सिट कि यहां पर हमें सक्सेसिव मूव्स के लिए हेल्थ स्नैच कर सकता है और हमारा हेल्थ बढ़ जाएगा और इसलिए आप देख सकते है बर्बस और का उतना भी एक्टेक इंक्रीज नहीं कर रहा है पर लिस सीट हमने एक यूज किया है इसलिए हमारा एक स्पीड ठीक ठाक आ रहा है कि सैंडेट एक्से से एक्यूरिसी फिल होता है और यहाँ पर खेल खत्म हो गया 210 एक्सपी यहाँ पर बिल्ट स्प्रोट देखे टैकल पोकेमोन एक्सचेंज करके हम पीजी आटो को लेता हूँ ग्रोथ यूज किया है और इसलिए एक रोज हो गया है और गस्ट अड़ाइक यूज करते हैं एक और अटक करना पड़ेगा वाइन विप यूज किया है उतना भी एफेक्टिव नहीं होगा फ्लाइंट टैप पोकेमोन के सामने प्विक अटक से खेल खतम हो जाएगा और बर्बसौर लेवल 13 में हो गया पोईजन पावडर और एक मूव डिलीट करना पड़ेगा देखते हैं टैकल मूव डिलीट कर देता हूँ बर्बसौर इस ट्राइंग तु लेर्न स्लिप पावडर इस मूवीज उज इंपोर्टेंट एंपड़न पावडर तो वाईज फ्रेट मैं अटा देता हूँ और स्लिप पाउडर लेता हूँ यहां पर ओडिश नहीं पोकेमोन नहीं चेंज करूगा यहां पर गस्ट अटेक से और एक देना परेगा 192 एक्सपी गेन हुआ है और हमने मैच जीत लिया है अनिके दिपिटेड लासरी नौट फियर 208 रुपएया मिला है यहां पर एक और बैटल करना पड़ेगा बहुत सारे बैटेद हैं यहां पर और इसके पास एक पोकेमान है अच्छी बात है और लेवल सेविन का मुझे लगता है आराम से जीच जाओगा एक स्लिप पाउडर एटाइक मिस हो गया तो टैकल यूज किया है रिटाटर ने कि क्विक अटैक और यहां पर हेल्ट स्नैच हो जाएगा उतना भी हेल्ट स्नैच नहीं हुआ है सो मुझे लगता है रेजर लिफ यूज करना पड़ेगा स्लिप पाउडर यूज किया है पहले मैं एडिक्स नहीं लेना चाहता हूँ क्योंकि बलबसर उतना भी स्ट्रॉंग नहीं है प्रेटिवली मेरा अधर पोकेमान से यहां पर रेजर लिफ यूज करूगा यह तो एक जटके में गया था तो मुझे इतना मेहनत नहीं करना पड़े था आई ट्राइट में ओल्वेस्ट यह हमें पता है और यहां पर इस गेम में एश का फुल वर्क्त्रू है गलार रिजन तक मतलब फायर एश के 2.25 का 2.25 के जो अपड़ेट आया है उसमें गलार रिजन भी एड़ेट कर गया है वी कुड प्ले ओल्वेस्ट अपड़ेट पोकेमोन और यहां पर स्लिफ पाउडर यूज करता हूं वे जिल को एक लिस सीड़ भी यूज करूगा क्योंकि एक हीट पोइंट बचा हुआ है बलबस और का और पाच एक्सपी गेन हुआ है रिजर लीफ यूज करता हूं कि उतना भी एफेक्टिव नहीं हुआ है पर कोई बात नहीं लीस सीड़ के मदद से हमारा हिट पॉइंट फोरा सा इंक्रीज हो जाएगा पॉजन पाउडर अब यूज करता हूं कि अड़े यार यह तो फेल्ड हो गया कि बल्बस और का हीट पॉइंट धीर धीरे बिल्डप हो रहा है कि फिर से एक रेजर लिफ देता हूं तो फोई बिट्रियूस पिक तो एक अटक में खतम हो गया मुझे लगता है अब पोकेमोन के लिए पिकाचु को लेता हूं कि सो एक थंडर बोल्ट थंडर शॉक देखे देता हूं कि अच्छी बात है कि फोई बिट्रियूस का अटक मिस हो गया है सो एक और अटक करना पड़ेगा एक थंडर बोल्ड देता हूं और पिकाच्चु लेवल से वेंटिंग का हो जाएगा अगर बल्बस और फिंड नहीं होता तो बल्बस और आइधिंक लेवल 15 तक तो ग्रोफ हो जाता सो बटर फ्री के लिए सामने थंडर बोल्ड यूस करता हूं और एक और चाहिए कंफ्यूजन अच्छी बात है पिकाच्चु कंफ्यूज नहीं हुआ है बटर फ्री लेवल 14 का खतम हो गया और पिकाच्चु लेवल 18 का ग्रोफ हो गया चाहता था कि बल्बसर ग्रोफ हो पर पिकाच्चु ग्रोफ हो गया पिर कोई बात नहीं हमारा पिकाच्चु भी बहुत स्ट्रॉंग है और थंडर वेब मैंने लेने वाला हूं क्योंकि यह से पैरलाइज ही करता है और पैरेस सो पोकेमोन चेंग्ज नहीं करता है डेवल कीक से देखता हूं यहाँ पर क्विक अटैक फिर से एफजो यूज किया है पिकाच्चु ने एक विक अटैक यूज किया है और स्लिप पाउडर रहे यार यह हो गया सो बटर्फ्री को पीजी आटो को लेता हूं फिर से स्लिप पाउडर और अभी तो पीजी आटो वोक अप हो गया है पीजी आटो ने गस्ट अटैक यूज किया है और वो सुपर एफेक्टिव भी है कोई बात नहीं फिजी आटो 99 xp मेटापॉर यूज कर रहा है और गस्ट अटैक यूज किया है हमने कोई मेटापॉर फेंटेट फिजी आटो गें 287 xp पॉइंट और थोड़ा सा होगा तो फिजी आटो लेवल 18 में ग्रोव हो जाएगा यहाँ पर एक और बैटल करना पड़ेगा स्वरी तीन तीन बैटल करना पड़ेगा अभी तक इफ यू इन आई विल गिव यू सम्थिंग अच्छा देखते हैं बैटल करी ही लेते हैं यहाँ पर इसके पास एक ही पोकेमॉन है मैंकी और फिकाची तो स्लीपिंग में हैं अरे यार मैंने यह क्या कर दिया तो आई थिंक बैग में जापके एक रिवाइव कर लेता ही हूँ बल्बस और को क्योंकि पिकाच्छु स्लीप में है एक मूव नष्ट हो जागे इसलिए साइस्मिक टॉस्ट यूस्किया है बाप ले अट्रा एक स्पी गया गया अब बल्बस और को लेते हैं यहां पर लीज सीट केराटे चॉप दिया एक और लीज सीट कड़के देखे थे पाच एक त्रिप है हुआ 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 है के और हम फेंट हो गया है तो हमारा वल्बस और एक स्पी के नहीं हो गया तो पीजिय और टोको लेता हूं कि इसका पोकेमॉन मतलब मैंग की बहुत ठाकत वर लगता है क्योंकि हमारा पїक ओर बनासर को दोनों पइंक कर दिया है और इसलिए एक और अटेक करना पड़ेगा और लीज सीड है इसलिए हमारा एक प्रिफर्ज से रिगेन हो रहा है है तो साइस्मिक टॉप फिर से युज किया है उतना भी एफेक्टिव नहीं होगा क्योंकि फिजिस अटो एक प्राइंट टैप पोकेमों हैं साइस्मिक टॉप और फ्राइंट टैप फोकेमों के लिए बना हुआ है और इसलिए पीजे अटो लेवल 18 में ग्रो हो गया है और हमने डिफिट कर दिया है 288 रुपईया मिला है हमें और यहां पर इसके पास जिंक्स है मुझे लगता है और देखी लेते है एक ही पोकेमॉन होगा हां लेवल डूकर जिंक्स मुझे पता था और यहां पर छोटा से गस्ट अटाइक यूज़ करेंगा और खेल खत्म हो जाएगा बटर फ्री ने 15 एक्सपी गेंड किया है और यहां पर एक और बैटल इग्नोर कर लेता हूँ नहीं अब फाइटी कर लेता हूँ आएम रेडी क्योंकि सब बैटल इग्नोर नहीं किया जा सकता है ऑए और अऑड एक डेट बटर फ्री राटिकेट के सामने बटर फ्री आरां से जीचाएंगेंगे की अ की पौकस ऑनाजी किया है बड़े क्रिणों करणी यूज साइब गेन किया है एकेंस को यूज़ कर रहा है पोकेमोन नहीं चेंज करूगा साइब और एक अटेक से गया वाटरफ्री 190 एकस्पी और इसलिए वाटरफ्री लेवल 90 में हो गया सिल्वर विंड में नहीं लोगा यह फालतू का मूव है मेरा यह चार मूवी अच्छा है और कैंपर रिची तो हम इने हरा दिया है और दो सेकिंड में खिल खतम हो जाए और यहां पर मुझे लगता है पूर अपनी लास्ट मुकाबला है चेक आउट माइवोडिट चार्मेंडर को पाने के लिए हमने इतना सारा मुकाबला करना पड़ रहा है फिर ठीक है कोई बात नहीं हम इग्णोर भी कर सकते थे पर बैटे करने के लिए हमें बहुत मसा आता है एक गस्ट अटक यूज करता है और एक और यूज करना पड़ेगा और हम जीत के बटर फीट फीट ने निक्स्टी गेन हुआ है और इसा बेला ने ओलिश यूज किया है फिर से और गस्ट अटक हमने फिर से यूज किया है कि बटर फीट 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 इन एक गेंग किया है फैसे ओडिश नहीं पोकेमर नहीं तेंट करोगा बटर फीट लेवल ट्वेंटी का हो जाएगा हमारे फाइदा होगा एक और गस्ट अटक यूज करना पड़ेगा कि पाउडर उतना भी अच्छा हुआ कि मिस्ट हो गया उ कि बटर फीट 327 xp गेंग किया है और हमने हडा दिया में भी नेक्स टाइम 288 xp गेंग ही हुआ है और यहां पर कोकेमोन सेंटर जाके फुरा सा हील कर लेता हूँ तरह दिखता हूँ कोई अटक और बैटल बचा हुआ कि है नहीं अब और बैटल्स नमीडर भीफोर निदेखता है आपर जैल तु सक्षार्य में अप्रामाइल लेता है थैंक यू वरट ग्राम पोकेमान उद्ट में वासी दिखत वासा हील कल लेता है यह तैंकि और वाच्छोड आएं आप रेस्टाइम एविट्रावर पोकेमान कि यहां पे हमें Charmander मिलने वाला है और ऑच्छा मुझे Charmander यह लगता है मतलब 40,000 में जब इप्वाल होगा विज फाइटिंग टैप Pokemon नर्बेस पायर टैप Pokemon होगा इसलिए मैं चार्मẻंडर को ज्यादा प्रिफर गटता हूँ और पंद्रा लेबल का चार्मेंडर है यहाँ कर अब फैंडर हमें लगता है वो चार्मेंडर का ट्रेनर से हमें फाइट करने पड़े वह गाया है यहां पर चार्ट कुल मिल गया है इसने पॉऽ्मिस किया थख अगर लें चार्ट मेंडर को बचा या तो हमएंa यहां पर इस लड़की से बात कर लेते हैं एक बार वर्मिलियन सीटी साथ अफ यहां पर एक और हाउस है देखते हैं क्या है इस प्रवाइब करना मैं आग आग इसलिए स्कॉटर इसकोट को हम अध्यूगा अध्यू लगता है हमें बैटल करना पड़ेगा और स्कॉटर में बोलने से बोल नहीं हमें टीम रॉकेट से बैटल करना पड़ेगा पहले से दो पोकेमान है टीम रॉकेट के एकेंस है और बल्बसॉर को यूज करता हूँ बल्बसॉर का एक ठाट थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है और एकेंस ने यहां पर वाइट यूज किया है बल्बसॉर यूज पॉज़न पाउडर बर यह एफेक्ट ही नहीं करता एक प्रेजर लिप यूज करता हूँ और तो हमें जोड़ा यूज करने का कोई मुका ही नहीं मिला सो पोकेमान चेंज कर लेता हूँ चाल्मेंडर कर विःस करता हूँ गो चाल्मेंडर या पेफेर से बाइट यूज किया है एकेंस ने तो फ्लेम थुवर चार्मेंडर प्लिस्ट और बाइट फिर से यूज़ किया है और चार्मेंडर तो प्रेंटी हो गया है फिर कोई भी बात नहीं हमारे पास अभी भी तीन पोकेमोन है थंडर बोल्ट यूज़ किया पिकाचु ने फिर से एक थंडर बोल्ट और एक और थंडर बोल्ट चाहिए कि मुझे लगता है कि पहले बर्बसौर को दो लेता हूँ को कॉफिंग को दिया है सो स्लिप पाउडर लिस सीट अड़े यार यह तो पहले अटेक करके गया और हमारे बर्बसौर फेंट हो गया अब कि पिकाचु को लेता हूँ कि जल्दी से जल्दी मैच कितम हो जाएगा थंडर बोल्ट हमने फिर से उसकिया है एक और चाहिए स्लज बूम यूज किया है और यहां पर पिकाचु भी फेंट हो जया है और दो थो पोकेमोन अभी भी बचा हुआ है मेरे पास तो गस्ट अब करेंट अब करेंट अब करेंट है और यहां पर हमें स्क्वाटर मिलने जा वाला है स्क्वाटर लिसाइड टू जाइन यह स्क्वाटर नहीं कोई निकने में दूगा और यहां पर यहां पर आके यहां पर एक और स्क्वाटर है बात कर लेते हैं स्क्वाटर है यहां पर देख लेते हैं रास्तासा प्लियर, आप इनन riding होलिंक कि यहां पर थोड़ा सह सेक कर लेते हैं पोगेमोन चेक कर लेते हैं पे hustler लेवल 15 का है और we both ah is so हम यहां पर बखगे चेचर्स से फाह्त नहीं करेगा यह next इस एपिसोड में जरूर हम बखकेचर से फाइट करेगा सो तिल नाओ एंजर थेंक्स गाइज सुब। करे नाओ एंजर एंज truths एंदर प्रिस्ट ईंज करेंशिछ अ एंजर थाम सिर्वें में गराफ नार साओ hern Чई से उढ में कव्वफ एंजर तूर्ड बंक्स等等 झाल झाल